अब हीरो मोटोकॉर्प ने एक बार दोबारा से सबको चौंका दिया है। हम तो यार इंतजार करते रह गए कि हीरो की मैवरिक 440 सीसी लॉन्च होगी। इंजन बिल्कुल वही रहना था 440 सीसी का, लेकिन हम वेट कर रहे थे मैवरिक का। अब भी मैवरिक के साथ 125R Xtreme 125R को भी लॉन्च कर दिया। तो भाई एक शॉकिंग न्यूज हो जाती है। लॉन्च तो होना था, ये तो कंफर्म था, लेकिन आज के दिन लॉन्च होना था ये कंफर्म नहीं था। अभी इस बाइक में बहुत सारे चीजें आपको मिल जाएंगी जो यार एक 125 सीसी के जो बाइक है ना, उससे कहीं ज्यादा बेटर यहाँ पे परफॉर्मेंस, इंजन और उसकी जो पावर है वो देखने को मिलेगी और एक स्पोर्टियर लुक आपको नजर आने वाला है। तो I think ये जो कंपटीशन होगा Raider 125 के बीच में और Xtreme 125R के बीच में, यार यहाँ बहुत तगड़ा कंपटीशन होने वाला है और शायद राइडर से कहीं ज्यादा बेहतरीन बाइक ये साबित हो सकती है। अगर प्राइसिंग की बात करें तो 95,000 एक्स शोरूम प्राइस से शुरुआत होती है इसकी आईबीएस की, यानी दो वेरिएंट आए हैं आईबीएस एंड एबीएस। चलिए आगे भी कुछ देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने वेबसाइट ही यहाँ पे ओपन कर रखा है। तो यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे आपको कुछ ऐसी मशीन दिखने वाली है ओवरऑल लुक, और उसके बाद इसमें आपको मिल जाएगा single channel ABS, all new engine आपको मिलेगा, वाइड रियर टायर आपको मिलेगा, मोनोशॉक सस्पेंशन मिलेंगे, फैंटास्टिक माइलेज मिलेगा। अब माइलेज कितनी देगी तो I think 40 के अराउंड के आसपास में ही माइलेज आपको मिलेगी, इससे ज्यादा तो मिलती नहीं है, 40 टू 45 के बीच में। और फुल एलईडी सेटअप मिलेगा, यानी मिलने वाला है, चाहे एलईडी हो, एलईडी टेल लाइट हो, या फिर हेडलाइट हो, या फिर इंडिकेटर हो। उसके बाद अगर वेरिएंट की बात करें, मैंने आपको बता दिया दो वेरिएंट के साथ लॉन्च हुआ है। अगर कलर ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पे टोटल तीन कलर ऑप्शन आपको मिलने वाले हैं, जिसमें आपको ये देखिए, ये रेड के साथ आपको सिल्वर कलर का कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा, यानी ग्रे कलर का। तो ब्लैक कलर कुछ आपको ऐसा मिलने वाला है जो टोटली आपको ब्लैक कलर के साथ मिलेगा। और यार बाइक का लुक, ओवरऑल लुक काफी ज्यादा इनहेंस हो रहा है। और तीसरा है भाई ब्लू कलर, तो ब्लू का कुछ ऐसा आपको कॉम्बिनेशन दिखने वाला है। ब्लू के साथ आपको ग्रे कलर का कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे कुल मिला के बात करें ना तो बाइक का लुक यार काफी ज्यादा स्पोर्टी टाइप का है। जैसे कि Xtreme 160 R है ना, सेम वही लुक यहाँ पे दिया गया है, जो अगर आप पीछे से देखोगे, अगर आगे से देखोगे तो यहाँ पे काफी ज्यादा बदलाव आपको नजर आने वाले हैं। और एक जो स्पोर्टियर डिजाइन है, स्पोर्टियर मशीन है, वो आपको मिलने वाली है। एक तो Xtreme 125R IBS हो जाता है और दूसरा यहाँ पे देखिए तो Xtreme 125R ABS हो जाता है। कलर आपको तीनों में सेम ही मिलने वाले हैं, बस अंतर यह है कि यहाँ पे सिंगल चैनल एबीएस मिलेगा और Xtreme 125R IBS में आपको सिंगल चैनल एबीएस नहीं मिलेगा, वहां पे आपको कॉम्बो ब्रेकिंग सिस्टम देखने को मिलेगा। इंजन की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे जो इंजन आपको मिलेगा B S six two point zero वाला मिलेगा, वन ट्वेंटी फाइव सीसी का मिलेगा, 11.4 bhp की पावर मिलेगी 8250 आरपीएम पे और 10.5 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा 6000 आरपीएम पे। स्पेक्स देख लेते हैं इसमें आपको क्या स्पेसिफिकेशन देखने को मिलेंगे। तो यहाँ तो देखिए डायमेंशन है टोटल, यानी लेंथ वगैरह यहाँ पे दी गई है। ग्राउंड क्लियरेंस काफी ज्यादा अच्छी होने वाली है 180 mm की, और 794 mm की यहाँ पे सीट हाइट आपको मिलने वाली है। बाकी 136 केजी का इसका टोटल वेट होगा, 10 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी होगी।
इसके बाद अगर इंजन देख लेते हैं तो इंजन आपको मिलेगा एयर कूल्ड इंजन है, फोर स्ट्रोक वाला, और पावर वगैरह मैंने आपसे शेयर कर ही दिया था। अगर टायर वगैरह देखेंगे तो यहाँ पे एलॉय व्हील्स आपको मिलेंगे और जो फ्रंट वाला टायर साइज है 90 बाई 90 सेक्शन का मिलेगा, 17 इंच के आपको एलॉय व्हील्स ऑफर किए जा रहे हैं। और जो रियर वाला टायर है 120 बाई 80 सेक्शन का मिलेगा, काफी ज्यादा वाइड टायर आपको मिलेगा और 17 इंच के यहाँ पे एलॉय व्हील्स ऑफर किए जाएंगे। अगर सस्पेंशन की बात करें तो 37 एमएम के फोर्क आपको फ्रंट में ऑफर किए जाएंगे और रियर वाला जो सस्पेंशन है आपको हाइड्रोलिक शॉक एब्जॉर्बर ऑफर किया जा रहा है। और अगर चैचिस वगैरह की बात करें तो आपको डायमंड कट में इसकी चैचिस मिलेगी और इसके बाद क्लच बेल्ट मल्टीप्लेट यानी जो पहले जैसे ग्लैमर वगैरह में आता है ना वो वाली चीजें मिलेंगी। और अगर ब्रेक की बात करते हैं, अगर आप सिंगल चैनल एबीएस लेते हैं तो वहां पे 276 mm की डिस्क ब्रेक आपको मिलेगी। अगर आप सीबीएस वाली लेते हैं यानी कॉम्बो ब्रेकिंग सिस्टम वाली तो वहां पे 240 mm की डिस्क साइज मिलेगी और पीछे में आपको 130 mm का ड्रम ब्रेक आपको मिलने वाला है। बाकी बाइक का यार ओवरऑल लुक कैसा लगा आपको कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करना। आई थिंक ये जो बाइक है ना काफी ज्यादा परफॉर्म अच्छा करेगी। बाकी इसका लुक और डिजाइन कैसा लगा आप मुझे बता सकते हो। अगर इसके ऑन रोड प्राइस की बात करें तो आई थिंक इसका जो ऑन रोड प्राइस होने वाला है करीब 125 से लेके 128 के आसपास में होगा। तो इसका जो सीधा मुकाबला होगा वो Raider 125 से ही होगा। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करना। बाकी वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। जब भी बाइक आएगी शोरूम पे अवेलेबल हो जाएगी, मैं इसका रिव्यू आपके लिए जरूर लेके आऊंगा। Thank you.